आप सभी को अलका शर्मा का नमस्कार दोस्तों आज मुझे कुछ लोगों ने कहा कि मैम आपने बहुत दिनों से यूटीव और एववी पर कुछ डाला नहीं मुझे उनकी अपने लिए परवा सुनकर अच्छा लगा आस्वस्ता के कारण मैं कुछ इधर बना नहीं सकी पर ज काल में लिखी हुई ये कविता सुने जो की मैंने हाल ही में लिखी है कविता का शीर्षा के दुआएं सोचती हूँ थोड़ी दुआएं इकठा करलूं कुछ आशीश कमालूं किसी रोते बच्चे को हसा कर कुछ कापते हाथों को सहला कर कुछ उनकी सुनकर कुछ अपनी सुना कर कुछ उनके अनुभव बाट लूं कुछ जिन्दगी की सीख लूं किसी भूखे को कुछ खिला कर कुछ बच्चों को कुछ दिला कर बेवजा की शरारतें देखूं उनकी बे मतलब की शिकायतें सुनूं कुछ पौधों को लगा कर थोड़ा सुभे शाम उन्हें पानी पिला कर उन्हें बढ़ते हुए देखूं माया के मुह से थोड़ा हट कर कुछ मासूमियत के पन्ने खोलूं बहुत समझदार रह लिया बहुत कुछ है सहलिया अब थोड़ी मुस्कुराटें बिखेरूं जिन्दगी की आपा धापी को छोड़ कर कुछ चैन केशन जी लों जो खो गया उसकी कसक दिल से मिटाने के लिए उसकी कसक को मिटा कर फिर कभी ना उदास होने के लिए एक बार जी भर रोलूं कुछ उदास जेहरों को हसा कर कुछ मुर्जाई सूर्थों को जगा कर कुछ खुशियां बाढ़ दूं कुछ मासूम मुस्कुराहटे समेट लूं उनकी भोली सी आखों की नमी को सोग कर कुछ उमीदों के बीच बोदूं कुछ उमीदों के बीच बोदूं चलू सोशती हूं कुछ दुआएं इकठी करलूं कुछ आशीश कमालूं चलू सोशती हूं कुछ दुआएं इकठी करलूं कुछ आशीश कमालूं आपको मेरी कविता कैसी लगी अपनी प्रतिक्रिया अवश्य दें यदि आपको मेरी कविता अच्छी लगी हूँ तो मुझे दुआएं दें, शेयर करें मेरी कविता को और उसे लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें आपकी प्रतिक्रिया की प्रतिक्षा में धन्यवाद, शुब रात्री, शुब रात्री